केंद्र सरकार आगामी 15 दिसंबर को शेदकालीन सत्र के दोरान बैंकिंग अमेंडबेंट बिल लाने की तैयारी में है इधर देश के 10 लाग बैंक कर्मियों ने आगामी 16 और 17 दिसंबर को युनाइटेट फोरम और बैंक यूनियन के अहवान पर देश व्यापी बैंक खरताल की घोशना कर दी है मंगलवार को जमशेदपूर के मांगो गोलचकर पर युनाइटेट फोरम और बैंक यूनियन सहित तमाम बैंक संगटनो द्वारा जोरदार प्रदर्शन के माध्यम से केंद्र सरकार से बैंकों के निजीकरन रोकने बैंकिंग अमेंडमेंट बिल वापस लेने और 16 और 17 द कर रहा है और इस पदर्शन का एक मत कारण है कि सरकार मोधी सरकार के द्वारा जो निजीकरन का बील बैंकिंग उद्वत का निजीकरन बील संक्सद में प्लेस करने जा रहा है उसका बिरोध में हमने यहां पर पदर्शन कर रहा है और पदर्शन लगातार क्यारी है जोड़ा पनला तरीक को हमारा स्ट्राइक है और इस्ट्राइक को सक्सेस्पूल हम लोग को बनाना ही है क्योंकि मोधी सरकार जीस्करा का निजी करन के विए आगे कदम रख रहा है उचका फुद्योर बिरो इन बैंक एंप्लाइज कर रहा है Newswing के लिए Jamshetpur से गंगाधर पांडे की रिपोर्ट So I researched it online, I got through all the reviews and everything Then I got in touch with the White Hat representatives And I was very happy with the progress and all how he was doing So then I thought that why not to implement it in our school so that all the students are able to learn, you know, this thing I started coding because we can make our thoughts real, we can interact with the computer White Hat Junior is helping me to create a web browser And I think on this part White Hat is actually leading, you know, on this coding platform It is definitely a very good platform and one should implement in every school